मैं जिन्दगी का साथ निवाता चला गया कि विधायक आमदार बल्वंत्र वांखड़े इनका बतिजाव। वैसे देखा जाए तो आज मेरे लिए काफी मतलब महतुरन बात है कि मेरे जो चाचा जी है विधायक बल्वंत्र वांखड़े इनके ऊपर अगर बोला जाए तो वर्स कि मेरे पास सही में नहीं है ऐसा उनका मतलब इमेज है आज मैं बच्पन से उनको देख रहा हूँ हाला कि 25 साल हुए जुवन में उन्हें बहुत संगर्श किये हैं संगर्श करते करते आज इस पोजिशन पे है कि इस तालुके के इस मदार संगे के वो आमदार है यहें बल्वन भाव पूरा नाम बल्वन्त बस्वन्त वान खेड़े और आज की पहचान विधायक बल्वन्त राव वान खेड़े आमदार साही विधान सभा में जनता का प्रतिनी धीत्व करने वालों की महराश्ट्र में ये खास पहचान हूँ मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया में जिंदगी का आज का सफर नामा बल्वन्त राव जी के जीवन संगश से यह तो सभी जानते हैं कि इस संसार में छोटे से छोटे प्राणी से लेकर विशाल का जीवों तक सभी को अपने जीवी के लिए संगर्श करना होता है और हर कोई किसी न किसी रूप में यहां संगर्श रथ है किसी का जिवन संघर्ष प्रकति के साथ तो किसी का स्वेम के साथ और बहुतों का जिवन संघर्ष अपनी परिस्थितियों के साथ तरह तरह के संघर्षों से सामना हमें आये दिन करना ही पड़ता है और प्राप्त परिस्थितियों से दो चार होना ही पड़ता है लेकिन इस संगरिश में हर एक के मन में ये कामना और विश्वास जरूर होता है कि एकने एक दिन हम सफल जरूर होंगे आज एक सफल जीवन की दास्तां से रूबरू होते हैं मैं द्यात में रहने वाला एक नागरिक हूँ जो कि मेरा बच्पनाई सब पूरे द्यात में गया और मेरी पड़ाई के बारे में मेरी जो मामा है दिवंगत हो ये देशावाग पंदर जो कि कापी समय तक राच्कारण में रहें उनके यहां मैं आया उन्होंने मेरे को पाल पोस्कर बड़ा किया और उनके ही शत्रशाया में मेरी पड़ाई हुई मेरा बच्पन उनके हाई गुजरा और उनके हाई रहते रहते जो उनकी संस्ता है उनके संस्ते पर मेरे को क्लर्क यह पड़ पर उन्होंने पुश्टिंग की और मैं क्लर्क का काम करते रहाई यहां मामा के साथ रहने का मतलब यह नहीं था कि बस मामा के आसरे जिंदगी बसर करना बलकि यहां जिंदगी के माहने कुछ और थे यहां अपने जीवन को अन्य लोगों की जिंदगी से जोड़ना उनकी मुसिबतों में उनके साथ हो लेना उनकी सहायता करना उनके दुख दर्द बांटना हक अधिकार सुरक्षीत करने की लड़ाई में उन सब बेबस जिंदगी के साथ हो लेना जो अपने जीवन का अधिकार ही खो बैठे है क्योंकि बलवंतराव जी के मामा वाक पांजर अमरावती जिले की वो शक्सियत रहे जिन्होंने समाज सेवा, शिक्षा और राजनिती के जरिये खेतर के लोगों के दिलों में खास जगह बनाई थी और बलवंतराव जी के लिए मामा वाक पांजर की उंगली थामना मतलब बिलकुल ऐसे ही था जैसे जीवन की बारिकियों से परीचे कराने वाली और जीवन की और जिम्मदारी से देखनी की शिक्षा देने वाली बाठशाला में दाखिला लेना उनी के साथ राचकारण में जो कुछ सिखना है समाज शवा कुछ करना है वो उनी के साथ रहते रहते मैं समाज में काफी प्रशिद हुआ और मेरी जो समाज शवा है थी पूरे समाज के लिए आदर्श थी कि मैं जो समाज शवा करता था उसमें से बहुत लोग प्रभावित हुए लोगों का हमारे काम से प्रभावित होना ये नेत्रत्विक्षमता का एक बड़ा कौशल है विधायक बलवंत्राव जी आज जिस मकाम पर है उसके पीछे बड़ा संघर्ष भी है जिसमें दिन का चैन और रातों की नींद दोनों से बलवंत्राव जी का कई बरसों तक कोई वास्ता नहीं ये है मन्दा बलवंत्राव वान खड़े विधायक बलवंत्राव जी की पत्नी तै कि आज सब्क्ताव स्वर्फ जी नंस थे बलवंत्राव जी मटाय बलवंत्राव जी सबिया है आज सब्कत्राव ज्यूत्या बलवंत्र विचार संथे पात नंद मेबलत्राव जी आज साण शमान कै जीवन में किसी भी उंचाई पर छलांग लगा कर नहीं पहुंचा जा सकता। एक-एक सीड़ी चड़कर ही अपनी मन्जील के करीब जाना होता है। समाज सिवा ये बल्वंत रावजी के जीवन का मूल है। लेकिन समाज सिवा में कई काम ऐसे होते हैं जो विधाईका से जूड़ते हैं, प्रतिन धित्व से जूड़ते हैं, और तब मन में किसी खास इस्थान को पाने की ललक पैदा होती है। विधाईक बल्वंत रावजी का ये सफर भी कुछ ऐसा ही है। स्टुड़न्ट लाइप में पॉल्टिक्स में एंटर किया है। कॉलेज में इलेक्षन जैसे सियार हो गए, जियस हो गए, जियस हो गए, इनके इलेक्षन में वो काफी मुहत वपरन, उनका एकद्वान रहा है। मैं ग्रामपंचत में खड़ा रहा, ग्रामपंचत में चुनक्या है। पात साल ग्रामपंचत का सदश्य रहा है। और दूसरी चुनाओं के बारे में बाद में मैं सरपंच रहा। सरपंच रहने के बाद जिलापरिषद के चुनाओं आये, चुनाओं में खड़ा रहाया, मैं चुन के आया, और सरपंच पत का इस्थिपा दिया, बाद में मेरे मामा गुजर गए, उनी के दवरान विदान सभा का चुनाओं आया, चुनाओं में मेरे कुपार्टेजिंटिकी डीन है, रिपप्लिकन पार्टे ओप इंडिया से हम जुड़े थे, और मैं अपक्ष खड़ा रहा, अपक्ष खड़ा रहने के बाद दो नंबर क के ओट मिले, और बाद में और चुनाओं जिल्ला परशिद का या, जिल्ला परशिद में चुनके आया, जिल्ला परशिद में आरोग्या और वित्त सवापदी बना, महां काफी सहयोग, हमारे नेता बबलुबु देश्मुक इनका बहुत बड़ा सहयोग रहा, और उनिके मार्गदर्शन पे मैं दो हजार उनिस का अमधार्की का चुनाव था, वो चुनाव कांग्रेस के चिन्न पर पंजा पर लढ़ा और कौपी होट से चुनके आया, इसके पीछे जो मेरी पारशुब में है, वैसी समाश्यवा की रही, चाहे आरोग्य का विशे हो, चाहे और कुछ अन्य विशे हो, उस पर मैंने जो समाश्यवा की, वो समाश्यवा मे से मेरे को ये पत पर लाके उन्होंने खड़ा किया। विधायत बलवंतराव जी के आचरण का ये जो सहज भाव है, ये कोई दिखावट नहीं, उन्होंने अपने घर को नाम दिया, मामारपन, पुराने दिनों की याद करते हुए बलवंतराव जी की पतनी कहती है। जाली तेवा माजे मुला है सर्व लाहन लान अच्वत आमची जोईन फैमिलियस ले मोडे, मैं मी दर्यापुर लाली, मैं मुल्लाने चा वाड़ात रहात हुए। मना अच्वत लगण जालावर माग तेवन मोठी रूम गितली, मां दोन रूम मते माझे मुला, माझे पुतने चार्व, पास मुला, आमी धोग, हे मुलास माझे माझे जोट रहात हुए। में दुखा, सुखा शर्व, हेस् करायचे, मुलज करायचे, कारान भी आलाव खुब जन्तीचे, खुब मजे जन्तीचे सवादी नसल्या मुले तेहला घरचा काइस। जहां वाड़ा हुए। पर परफ श्टोर में स्वयम्हाइब अंपर मां आर्मा आमच्या स्वायर नोता अटीनाची अचा थोधी फंसे घर मालक कोधे तैसा मूल्का मनत ऑता कि ते भाव मनत त्टेपकि भहू आप मुला उनाप 塔ता अंधिन तीक। अबढल tomb retired कुल सची में त亞 मनुन के मैंट ऑने चगेड़ा अंय। लग व्रिव पायाएजे दे समझ लगा गायाएजे विदायक बल्वंत्राउग जी के पारिवारिक जीवन की एक खुबी और भी है और वो है संयुक्त परिवार। वैसे ये हमारी पुरातन ग्रामिन जीवन शैली रही है लेकिन बढ़ते शहरीकरन के साथ संयुक्त परिवार वाली संकल्पना भी बहुत कमजोर पढ़ती चली गई। फिर भी बल्वंत्राउग जी के परिवार ने अपना परिवार आज भी इकठ्था रखा है. और तीन चोटी बहेन है. यह पुरा हमारा एक संग परिवार है. और हमारी जो परिवार है, हमारे गाव में आइडियल परिवार हमारा माना जाता है. कि भई, नहीं मतलब परिवार हों तो इनके जएसा है. मेरे फैमिली में, मेरी जाइन फैमिली है, मेरा भाई, बड़ा भाई, उनके सब बालवच्चे, मेरी माँ, मेरी औरत, मेरी बच्चे, हम सब आज तक पूरे इकटा है, और हमारे फैमिली में, जो एक संगा फैमिली बोलते हैं, जिसको हमारी एक संगा फैमिली है, काफी अच्छी फैमिली, का मेरे को सयोग रहा, मेरे भाई का, मेरे जो भाई की औरत है, वहीं नहीं बोलते हम, उनका काफी सयोग रहा, और आज करन में उन्होंने मेरेको बहुत साथ दी, घरेवलु काम में उनकी साथ रही, उनसे चलते हैं मेरे बहुत आगे बढ़ा। माजे अपा माला खुब खुश्ट होदार, सर्वकाई आन्ताथ आनी मी खुब भाग्येशा लिया है कि माला अशे अपा भिटले, टैंचे समासकारिया पाहून, माला पन समासकारियाची आवल निर्मान होते हैं। बलवन्तरावजी का जीवन आज जनता की सेवा में समरपीत है। जीवन में किसी का आधार पाकर, किसी की सहारे, जीवन कैसे आगे बढ़ता है, बलवन्तरावजी खुब अच्छी तरह जानते हैं। वे जानते हैं कि जिन्दगी एक दूसरे के सहारे आगे बढ़ती है, उन्नत होती है। मामा वाकपांजर के आधार के प्रतीवे आज भी कृतग्य है और जब उन्हें याद करते हैं तो बल्वंतराव जी की आँखे नम हो जाती है। मेरे माबाप मजदूरी करते थे और मेरी जो पढ़ाई हुई वो जिल्ला परिशित के इस्कुल में पाथवी तक हुई बाद ने मेरी पढ़ाई ये दर्यापूर में प्रभवदन हैस्कुल में हुई परिस्तिती हमारी बोती नाजुक थी जिसमें हमको बोत सारा काम करना पड़ा खेत में जाना मुझूरी करना और Пढ़ाई करना उसके बाद मामा ने जो मेरेको जो यहां लाया उनके पास लाया तो सब पूरा उन्होंने मेरी पढ़ाई हो मेरे बागी जो कुछ है वो सब मामा ने किया और मामा राजकारण में रेने के बाद मेरे भाई और मेरे कूप जो उनके सौंस्ता था उनके सौंस्ते पर लगाया तो हम कापी आगे बढ़े है। आज विधायक बलवंतराओ जी वान खड़े जो लोगों में घेरे हुए दिखते हैं तो ये कोई आज की बात नहीं। बलवंतराओ जी की जिन्दगी का ये एहम हिस्सा है कि वे हमेशा लोगों के दुख दर्दों में उनके साथ रहे। वे आज भी छेत्र की सरकारी अस्पताल में जाकर उन मरिजों का हाल पूछ ही लेते हैं कि कहीं उन्हें कोई तकलीफ तो नहीं। बड़वन्भव के बात करूं तो समात से लेके रिलेटेड उनका बहुती महित्रिपूर्ण प्रेम है। और उस प्रेम के बदलेटी अधि पूरे जननता का जो महितरि बाहवय, उनके साथ शुरू से रहा है और शुरू से वो कारे भी उतने करते आ रहे है। और साती साथ सबसे पहला जो महितरिपूर्ण कारे है उन्हों ने रुग्नों की बह,"रुश सेवा किये और औरुगनों के सेवा करत्ये करत्य अज उठा उन्होंने शारा जनसमूधाय में इतना प्रेम अरुपित कर चुके है कि आज जनता की ताकत और उनका उत्साहा, उनके कारे इतने है कि आज इतने बड़े मुकाम पियो पोछ चुके है पूरे दर्यापूर तईसिल में ही नहीं तो बुरे अमरावती में उनका समाज के प्रति शुरू से बहुत अच्छा कार्य चल रहा है जोन में बहुत चला उतारा है जैसे कि बच्छपने सी काफी बरिश्तिती कमको थी और उसमें सी जो कुछ कुछ संगर्षय करना पड़ा वैसा तो कोई भी संगर्षया है कोई भी अर्चे नहीं तुम्हें उसको कुछ मानते नहीं रहा है मेरा काम है वो करते रहा है और जब सुनने से जब मैं अभी आमदार बन गया तो रिपब्लिकन पारटी का भी बहुत सहयोग रहा है उनके वो चडोल में मेरा पूरा जो युवापन है वो सब बुजर गया है उनके जो अंदल थे जो कुछ समाज के लिए करना था जब जब मैंने किया तब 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 वो पूरे दिल के साथ और पूरे ताकत के साथ मैंने जब पारटी में काम किया तो उसका समाज को बहुत सारा फायदा हुगा है और मेरे जोन में उसका बहुत मैं उचाई पर मैं वो रिपुब्लिकन पक्सी से आया है। प्राव जी कहते हैं। योग थे, कि हम उस्टाइब बड़े-बड़े साहित्य सम्मिलान, बड़े-बड़े कार्यक्रम लेते थे, जो कि समाज के लिए कुछ उसका उपएभ हो, तो मनोर, डॉक्टर एश्वंद मनोर, वसंत सिंदे, यहने अईसे बहुत सारे भाव लोखंदे, ताराचंद्र खंड नागेश, चाओधरी, यह सब लोग हमने साल, एक साल यह एक साल वो अशे करके लाए, और समाज को एक दिशा देने का काम, मैंने विध्धारती जब मैं था वो पिरेड में किया है। वसंत्राव वान खड़े, आमी यहानना लानपना बसुनस वलगतो, आनि त्यांचे तलागळा ते यह लोकान साथी जे धाव पड़ा है। दर्यापूर अमरावती का क्षेत्र विधायक बलवंत वान खेड़े के लिए मात्र निर्वाचन का क्षेत्र नहीं। बलकि इस खेत्र के विकास का एक संपूर्ण खाका उनके मन में हैं, जिसे वे अपने कार्य के द्वारा साकार करना चाहते हैं। अध्यक्षे में उनकी मठींग ली। और पुर्णारोसने 2007 का पुर्णारोसन था। बहुत प्रशन थे, वो भी सब हमने उसका निराकरन किया। और मद्दार संग में जो भी काम है अभी विकास के, उसके लिए काफी बार-बार जगडता रहा, बार-बार प्रशनों उठुश के विदान सभा में उठाते रहा। और वो काम जो मद्दार संग के है, वो सब होने जा रहा है। बहुत सारे रोड़े रस्ते हैं और गाव का विकास है, वो गाव के विकास में जो जो करना है वो करने का। गाड़गे महारच का है, जो जल्मभूमी है, उसका अठा करोड का प्लयान है, उसका भूमी बुजन हो रहा है। और गाड़गे बाबा का जो जो और स्तल है, वो स्तल बाबा साब के पुतला का संदरी करन, समाज मंदीर, बुद्ध भिहार और दलित वस्ती इस पर ज्यादा ख्याल करने का प्रैस रहेंगा। अभी बहुत सारे गाउ में बाबा साब के पुतले का संदरी करन, शुवाजी महाराज के पुतले का संदरी करन और समाज मंदीर का काम चालो है। विधायक बलवंतरावजी यदि दर्यापूर में हैं, तो बस लोगों के बीच उनके दुख दर्द, उनकी समस्याएं सुलजाने के लिए तत पर बैठे हैं। उनके जनसंपर कार्याले में दिन भर, देर रात तक योहीं खेतर के लोग अपनी उल्जनों के साथ उपस्थीत होते हैं। एक जनसामानेंचे आनी कुटुमबात सरक्व प्रत्यगाला अपले कुटुमबाति इन सदस्यों समनारे जनसामानेंचे आमदार अधर निया वलोंतभव पानखळे जन्चा मी 20 परश्या पसुन कारे करता है। 2000 बदे तैंची माजी बेट जाली। जमा दर्यापूर तालुक्या मदे एक धम्म ग्रंथ वाटप सोला तेनी आयुजित केला होता। त्यों पसुन माजी आमची तैंचे सुबची जे नाता है है अतिशे खंगला प्रकारे घट्ट जाला। त्यों बशुन वीश्वर्श्या पसुन तैंचे कार्या है। जब आमधर बना मेरा उद्देश थाई कि कॉंग्रेस प्रक्षिम में आमधर हो। मैं मेरी चर्वल मेरा खुन ये अमेड़करी वीचार का है और अमेड़करी वीचार के लोग कई हार मानते नहीं और जुम्मेदारी जो आई मेरे पर ये समाज के लिए बहुत बड़ी जुम्मेदारी है। मैं पक्षे का तो हूँच। पक्षे के बरावबर समाज के हित का जो जो करना है वो करने के लिए मैं हमेशा के लिए तैयार हूँ। जैसा कि चुल के आने के बाद बहुत सारे निर्णे हैं कि मैंने समाज की हीत में मैं खड़ा रहा और समाज की हीत के लिए आगे भी काम करते रूँगा विधायक बल्वंत बस्वंत वान खड़े एक अंतर मुखी स्वभाव का व्यत्ती पूर वे बोलते कम हैं लेकिन उनका काम खूब बोलता है अपने कारी पर उनका अटूट विश्वास है और हमेशा कार्य करता के मिजाज में रहते हैं जन्ता की सेवा में समर्पीत एक लोग सेवक के भूमी का बड़ी जिम्मिदारी के साथ निभाते हुए वे बड़ी सहष्टा से कहते हैं मैं समाज के लिए यही कोँगा कि जो बाबा-साब की चड़वTF test cheese उब किर शा अप लोगोंने सामयाने के हुऊना और अपनी जो चड़वक्त है वे चड़वके उपर ही अपनी भला है और उभाने ने कोँगा कि आद्मी ने प्रामानिक दिल से जो काम केहार, तो छोटा सा छोटा आदमी ये बड़ा बन सकता और उनने अपने एमान दरी से जो काम करना है, वो काम करना चाहिए ने अधिते कवैरे बढ़ा साप की भागोहान बुद्द की जो चंवल है जो उनका काम है वो अपना काम, आपने लिए है वो काम, इसलिए अपने करना चाहिए अपने करना चाहिए